अजे ब्रेक खतम चलो ब्रेक के पहले जो क्लास थी वो हैवी थी मुझे ऐसा लग रहा है अब जो पढ़ने जा रहा है वो भी कम नहीं है वो भी हैवी ही है अर्मतलब सर मतलब है मैंने बडाया था आपको भाईनो में मॉर्डल ऑक ही अब उसमें क्या-क्या पढ़ा था सब एख था polynomial model के अंदर ही 2-period binomial model वो binomial model ही सिंगल-period binomial model जो सबसे पहले पढ़ा था 2-period binomial अपने अभी पढ़ लिया अब binomial भी 3 approach से हम value निकालते थे value निकालने का approach था 1 था रिस्क नियूट्रल प्रोबाइबिटी ठीक है जब दूसरा था रैप्लिकेटिंग पॉर्टफोलिय रैप्लिकेटिंग पॉर्टफोलिय यह भी ठीक है और थर्ड जो था उसका नाम था डेल्टा हैसिंग यह रिस्क पॉर्टफोलिय मैंने कौन सा करवाए हूँ सहाव अभी तर आप जो करवाया है आपने यह वाला करवाया है ठीक और यही इंपॉर्टन्ट भी है मतलब क्या important वाला area हो चुका है हमारा हा सर और सर ये दोनों ये दोनों important नहीं और इससे तो question आज तक आया नहीं है इससे जुरूर question पूछा गया डेल्टा हेजिंग से एक question पूछा गया और ज्यादा आसान भी है कौन से वाला risk neutral probability approach ये दोनों आसान नहीं है इन दोनों के विसे में आपको बहुत कुछ story सुननी पड़ेगी मेरी पर कर लो आया हुआ है अभी अभी आया हुआ है और आगे भी आ सकता है तो मैं भले ही ये आया हो चाहे नहीं आया हूँ मैं आपको करवा रहा हूँ सर ये exam oriented है हाँ जी सब exam oriented है मैं कुछ भी आपको फालतों नहीं बता रहा हूँ सब exam जहां मुझे लगेगा कि ये exam oriented नहीं है मैं पक्का आपको नहीं बताँगा ठीक है जी चले तो बात करे यस बिल्कुल ध्यान से पहले ना मुझे एक मिनिंग इसरे डेल्टा क्या है एक मिनिंग समझानी पड़ेगी अभी मैं इसको रफ कर दूँ क्या हाँ सबसे इंपॉर्टेंट सब्ध वह है डेल्टा सर क्या है आखिर डेल्टा सुनों यहां से जो लोग ट्रेडिंग करते हैं पैटे बास समझ ना मेरी बात को आज शियर का प्राइस है आज शियर का प्राइस है 500 आज शियर का प्राइस है 500 ओप्सन का नाम है कॉल अप्शन अब प्रीमियम दिया गया है कोई निक्ट नहीं है एक नॉर्मन प्रीमियम का अमाउंट है दस रुप्सन कौन सा है कॉल और सब्सक्राइट कितना है प्रीयड है थ्री माउंट मेरा गोशनी यह है क्या शियर का दाम अगले दिन मान लो अगले दिन पास सो पचास हो गया शियर का प्राइस बढ़ा तो क्या कॉल अप्शन का जो प्रीमियम है प्रीमियम जो रिसिप्ट का वैल्यू है क्या वो भी बढ़ेगा हां बढ़ेगा यह मैंने डिसकस किया था जब आपको डेरिमेटिव समझाने की कोशिश कर रहा था इसका वैल्यू कैसे डिराइव होता है जैसे जैसे शियर का प्राइस बढ़ेगा तो कॉल अप्शन का वैल्यू भी आटोमेटिक बढ़ेगा तो ठीक है ना सर क्योंकि यार अब अगर मैं अगर मैं 550 पर अब exercise करूँगा तो वैसी फायदा दिख रहा है ना आपको ठीक है सर तो बास समझ में आगई की शियर का प्राइस बढ़ने से कॉल अप्शन का वैल्यू बढ़ता है कॉल अप्शन का वैल्यू डिराइव कहां से होता है फ्रॉम एन अंडरलाइंग एसेट कि कुछ और तो मैं यसे गह रहा हूं कि जो लोक शेयर ट्रीडिंग करते औंट उन्हें अच्छी से पता होगा कि जो कॉल अप्शन में थैमक्र ऑप्शन का वैल्यू तो बढ़ता है पर एकवल नहीं बढ़ता अगर श्रण बढ़ता तो कॉल अप्शन का वेल्यू बढ़ शेयर का प्राइस बड़ा तो कॉल अप्शन का वैल्यू बड़ा पर थोड़ा सा बढ़ता इट मिंस मैं आप से बोल रहा हूं यह पचास से नहीं बढ़ता सर कहना क्या चाहता हूं जो कहना चाहता हूं उसके लिए आपको पैसेंस रखना ही पड़ेगी ठीक है इसको अटा यह और मैं इख मन से बोल रहा हूं हाला कि यह और 30 रुपढ्ень हो सकता थी सुल्पवे कुछ बी यह चाहंगा प्रइस डा ऑगया अपकी बार 600 रुपए तो ये फिर बड़ा 25 से प्लस 25 और सर ये कितना हो गया तो 35 और 25 कितना होता है सर 60 रुपए पकाना यार सर इसका मतलब अगर शियर का प्राइस 50 रुपए से बढ़ता है तो प्रीमियम या वैल्यू अप्शन 25 रुपए से बढ़ता है डेल्टा मतलब रिलेशन्सिप निकालना बस मुझे रिलेशन्सिप बता दिये तो टेंशन करता है सर मैं कुछ निकालने की कुछ रेशो निकालने की कोशिश कर रहा हूँ अब रेशो मुझे चाहिए सर शियर का प्राइस बढ़ा तो call option बढ़ा पर उतना नहीं बढ़ा share का price गिरा तो call option भी गिरेगा पर उतना नहीं गिरेगा तो कितना गिरेगा भाई sir share का price 50 रुपैसे बढ़ता है तो option का value 25 रुपैसे बढ़ता है दूसरे language sir share का price 1 रुपैसे बढ़ता है option का value पचास पैसे से बढ़ता सर हो गया ना सर it means मैं ऐसे कर दूँ क्या ये क्या है सर ये premium है pay off है अब pay off भी बोल सकते हो it means सर ये कितना है सर ये 25 और यहां कितना है 50 तो answer कितना आ गया point five point five को ही बोलते है मैं डेल्टा इसी का नाम होता है डेल्टा अगर कोई बुलेगा डेल्टा का मिनिंग डेल्टा है point call option का डेल्टा है point five बोल कर बताओ क्या है sir call option का डेल्टा है point five का मतलब share का price एक रूपया से change होगा ना तो option का value point 50 पैसे चेंज होगा ठीक अच्छा अगर किसी call option का डेल्टा है point six इसका मतलब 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 सर्चेयर का price एक रूपैसे change होगा तो option का value start पैसे change होगा कितना असान इसको डेल्टा बोलते बस में डेल्टा समझाने की कोशिश कर रहा था कि डेल्टा क्या होता ही आपको सुनना पड़ेगा यहां तक तो बात आई अब आगे क्या करना क्या समझाना क्या चाहते हैं अब समझाने की कोशिश कर रहा हूं बिल्कुल ध्यान से समझना अब मैं क्या सूच रहा हूं सुनो मैंने का यार मान लो एक परसन है जिसका नाम है रा अगर वो एक कॉल ऑप्शन खरीद लिया, अभी प्रैस कितना हो जायेका थर्डी फाइफ मतलब उसको कितने का फायदा हो जाएगा पछिस अगर वहाँ नहीं बेसता फिर प्रैस कितना हो तो स्को कितने का फायदा हो जाएगा 25 का और बात समस्रों राम है उसने कॉल ओप्शन खरीदा एक कॉल ओप्शन और उसको मालूम है यहां शेयर का प्राइज बढ़ेगा तो मेरा ओप्शन का भी वैल्यू बढ़ेगा और मुझे 25 का फायदा हो जाएगा अगर मैं बेज इसने राम ने क्या खरीदा एक कॉल ऑप्चान ध्याहान से समझना मैं क्या कहना चाहते हूँ सर और एक कौन पर्सन है जिसका नाम है श्याम और उसने खरीदा है पॉइंट फाइप शेर आधा शेर सर पहली बात आधा शेर कहा मिलेगा आपको हमारे स्फम में आधा शेर खरीदना और बेचना एलाउ है इट मिंस स्फम में फ्रैक्शन में शेर खरीदा जा सकता है यह मान के चलो तो कितना शेयर खरीदा जी? आदा शेयर दिकस्ट किया कहना चाहता हूँ यह कहना चाहता हूँ कि राम और श्याम को एग जैसा प्रॉफिट हो का जिसने आदा शेयर खरीदा है, पैसा तो इसका ज्यादा लगीगा ना पैसो की तो मैं बात ही नहीं कर रहा हूं कि पैसा कितना लगेगा वो मैं बाद में डिक्स करूँगा मैं आप से यह बोलूँगा कि बताओ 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 आप यह कह रहा हो कि एक कॉल ऑप्शन राम खरीद ले और श्याम आधा श्यार खरीद ले क्या द तो आदा शेयर खरीदा है, तो बोलो कितने का फायदा, 25, और शेयर का प्राइस बढ़ने से, वैलिई ओकॉल भी बढ़ेगा, तो इसमें 25 का फायदा, 25 रुपए किसको मिल जाएगा, राम को, और 25 रुपए किसको मिल जाएगा, श्याम को, कहना क्या चाहते हो, प्रॉफिट एक जैसा है का पहला डेल्टा का मिनिंग क्या होटा है डेल्टा का मिनिंग क्या हूआ यह आपको कहीं लिख ले क्या example के सासत एक example है आपके एक्जामपल उठाता हूं सब्हब को है यह दिया में यह हुद इंसे इघ्जामपल में लिखांगो डेल्टा का रफली Policy तटीक है आप ने कुछ क्या नहीं लिखने की जिरूरत है कि नहीं सब कुछ मैं यहां लिखना ह। न क्योट ए हो पूटफोलियो का कॉश्चन नहीं है तो कॉश्चन एकडांपल यह आपके सामने बिल्कुल ध्यान से कर लोगे और क्लास खत्म क्लास भी ओवर और बाइनोमियल भी खत्म हो जाएगा बिल्कुल ध्यान से मेरी बात समझना पड़ेगा मैं ज्यादा टाइम नियुगा दीर दीरे सारी बात हो की डेल्कुल धिल्क क्या होता ये सब कुछ यह समझाना पहले सुनें current market price दिया चारसो पच्छा सेक्ससाइस प्राइज दिया period दिया है risk free rate दिया maximum price minimum price value of call option निका ना value of call option delta hasings and risk neutral probability approach से replicating portfolio हमने इसमें से कौन सा पढ़ रखा है सर हमने पढ़ रखा है risk neutral probability खास बात है क्या तीनों से एक जैसा ही answer आएगा जी तो एक काम करते चेक का चेक भी हो जाएगा और कामें सबसे पहले ना हम risk neutral probability से काम करते कुछ मजा आएगा ना यार पहला गाम करें risk neutral आप इसको one two three कर लेजे मैं लिख रहा हूँ first risk neutral probability हाला कि आप आपको यहाँ तो second number पे लिखा है मेरा ही तो एक्जामपल है तो जो चाहे वो कर लो पहला risk neutral step number one याद है कि नहीं अब given में एक आता था stock का price कितना दिखा है 445 रुप है exercise price कितना है 485 बढ़ेगा तो फायदा call option है उसके अलावा मुझे चाहिए यू तो 585 divided by 585 divided by क्यों जाएगा 450 और चाहिए तो एक साल का है तो इसको सीधा लिख सकते हैं 1.10 ठीक है 585 divided by 450 तो कितना जाएगा 1.30 385 divided by 450 0.855 लिखा तो मैं 0.85586 ले लूँ ठीक है चल जाए यह तो आता है आपको तो इसमें तो आप मुझसे आगे चली आप मुझसे आगे चली चल जाए स्टेब नंबर 1 हो गया क्या यह से सस्टेप नंबर 2 क्या गरेंगे बायनो मील अजहन कि मेरे रेस्क नंव टर प्रॉबयाबए प्रोज एटे घ्रतेर्स टेप नंभाटेट्व ho VSP क्रेसे हो निजह यप जह से दिसक ने सकाँ है को basta दोने कहा है है हो जा है रिस्क नियूट्रल प्रॉपाइबट पॉर्मूला पता है क्या पी इसी कोई आर मैनस टी दू मैनस टी आर कितना है 1.10 और डी कितना नहीं कर रहा था 0.86 दिवाइड वाएड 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 जो कितना है 1.30 मैनस 0.86 तो 1.30 मैनस 0.86 M प्लस में डाल दिये 1.10 मैनस 0.86 x divided by mrs equal to, 0.545, यह काम भी होगा, श्टेप नमबर 3 कर ले क्या, यह साँ, बाइनोमियल, बुलूची, आज प्राइस कितना है, चार सो पेचास, या तो प्राइस हो सकता है, 585, या तो हो सकता है, यह है, यह है, 0.545, यह कितना जाएगा, 1-0.545, इस आगे सर, 0.455, और यहाँ क्या लिखा जाता है, सी यू, और सीडी, यह एकसरीज नहीं होगा, यह एकसरीज, 100 रूपेज होगा, यह आधर रक्षाण कामभारीजन किस्से करना है, सर, एकसरीज प्राइस, एकसरीज प्राइस कितना, 485, तो, श्टेप नमबर 2 होगा, इस टेप नमबर थी भी यहीं कर लिए इन अटेंशन का तो मजए गया इस टेप नमबर थी तो हो गया इस टेप नमबर फोर वैल्यू अप कॉल formula C0 is equal to Tup plus Tt 1 minus P divided by capital R So, Cup Y मतलब सर 100 into 0.545 plus 0 into 0.455 divided by 1.10 100 into 0.545 divided by 1.10 तो अंसर आ गया 49.54 रुपीज 50 अप्रोक्स ठीक अगर मैं probability सहीं सहीं ले लूँ probability 0.55 ले लेता, rounded off करके तो रुपीज 50 आए चाता है ठीक मैं सीधा सीधा ले रहा हूँ ठीक है जी, हाँ सरु कुछ नया था क्या, कुछ नया पढ़ाए यह नहीं मैंने भी ठीक है, तो यह था हमारा risk neutral probability approach जो कि हमको पहले से आता है और हमारा target है कि value of option कितना लाना है सरु 50 रुपए लाना है और उस 50 रुपए कौन-कौन सी method से लाना है, delta housing से भी लाना है और replicating portfolio approach से भी लाना है, तो पहले करेंगे हम binomial वो हो चुका है दूसरा करेंगे replicating portfolio approach, सर यह क्यों नहीं कर रहा है क्योंकि इस ही का कोश्चन है, तो लाना में यह करेंगे और इसके बद कोश्चन करेंगे, तो ज़्यादा मैं जाएगा इस टार्ट करें replicating portfolio approach सबसे पहले मैं बनाऊंगा binomial tree, सबसे पहले, आप भी बनाना मेरे, सर बना तो है, बैटे वो भूल जाओ, risk neutral भूल जाओ, अब binomial tree बना रहा है बुलो जाओ, आज price कितना है, सर, 450, क्या हो सकता है, सर, 585 भी हो सकता है अच्छे सही कर लें तो ना, यार डिजाइन बिजाइन में ना कि अगर दो possible price हो सकते, इसमें भी दो possible price हाँ बाइनोमियल में, हर बाइनोमियल में दो परस्ट, चाहे वो approach कोई भी क्यों ना हो, ठीक है, नाम से ही लग रहा है, कितना हो सकता है, 585 हो सकता है, या तो 385 हो सकता है ठीक, सब probability, probability से हमें कोई लेना देना नहीं, probability कहाँ चलती थी, risk neutral, ठीक है सर, बस इतना बताओ, क्या आप मुझे इसका pay off बना बता सकते हो, c, u, और इसको क्या बोलते है, c, d, बता सकते हो, क्या यह सर, exercise price कितना है exercise price है 485, तो pay off कितना आएगा, इसका pay off आएगा 100, इसका pay off आएगा 0, ठीक है, अब मैं कुछ बोलता हूँ, बात बोलता हूँ, अच्छा, इसको क्या बोलते है सर, इसको US बोलते हैं, इसको DS बोलते हैं, यह तो मेरे आपको पहली, price बड़ा price कम हुआ, अब सुनना धियां स जब मैं यहां हूँ, अब धियां से सुनना पड़ेगा, अब खेल है बिट्टे हैं, जब मैं यहां हूँ, मैं सोच रहा हूँ, मैं यहां बैठ के सोच रहा हूँ, कि जब मैं यहां पहुच जाओंगा, तो दो ही तो possible price होगी, price 585 भी हो सकता, 385 हो सकता, तो price में कितने रुपे का है, सर, price में change जो दिख रहा है, वो 200 रुपे का है, 200 रुपे का, change in price, और यहां कितने रुपे का, इस वज़ह से यहां value of option में भी तो change दिख रहा है, मैं लो कितने रुपे का change दिख रहा है, सर, 100 रुपे का change दिख रहा है, कास यह बात आपको समझ में आ जाए, में जो कहना जाता हूँ यह लिखना नहीं है तो मैं आपको समझा रहा हूँ प्राइज में 200 रुपए का चेंज हुआ तो आप्शन में 100 रुपए का चेंज हुआ क्या डेल्टा निकाला जा सकता है यस, मैं वही चीज आपको बोल रहा हूँ चेंज इन वैल्यू डिवाइड बाइ चेंज इन प्राइस डेल्टा दिख रहा है इसको अच्छे से थोड़ा था प्राइस 200 रुपए से बढ़ा तो आप्शन 200 से नहीं वैल्यू वैल्यू कॉल आप्शन का वैल्यू 100 रुपए से बढ़ा अगर इन दोनों पर फोकस करो तो डेल्टा उप कॉल निकाल सकते हैं यह सर पॉइंट फाइफ सर उसका फॉर्मूला है फॉर्मूला भी है तो चलो ना यहां लिख लेते हैं मेरे साथ साथ एक्जांपल सॉल कर रहा है एक डेल्टा का मिनिंग लिखते पहले डेल्टा डेल्टा है क्या चीज़ डेल्टा उप अप्शन मेंस चंज इन वाल्योप्शन विख रिस्प्ट तो चंज इन इस्टॉक प्राइस डेल्टा का फॉर्मुला बन सकता है क्या डेल्टा इस एक्विल टू सर सौ भाई दोसों बिल्कु लिख सकते हो पर सौ भाई दोसों ने लिखा उन्होंने फॉर्मुला दिया है Cu-CD divided by Us- यह फॉर्मुला I-C-A-I का है अला कि उन्होंने C1, C2 लिखा है यह वाला फॉर्मुला दिया I-C सर सीधा-सीधा लिख सकते हैं कि लिख सकते हैं सीधा-सीधा भी इसको मैं लिख के बता दू सर 100-0 divided 585-385.5 इसको मतलब यह है कि रैप्लिकेटिंग पॉर्टफोलियो अप्रोच अगर आता रैप्लिकेटिंग पॉर्टफोलियो अप्रोच आपको किसी भी हालत में डेल्टा निकलना पड़ेगा और डेल्टा कितमा निकल गया ? 5.5 अब सुनो अब क्या है हम एक पॉर्टफोलियो बनाएंगे नहीं से मैं इसको रफ कर दूँ कि हमने का भूल जाओ एक बंदा था एक राम राम की में बात करूं राम था जिसने कॉल आप्शन खरीदा था कॉल आप्शन वाई किया था एक कॉल आप्शन वाई किया था तो एक परशन था राम जिसने एक कॉल आप्शन खरीदा था ठीक है और उसको पता था कि यार बाइनोमियल है यार प्राइस या तो 585 होगा या तो 385 होगा उसको यह भी मालूम था 585 होगा तो मुझे 100 रुपे का पे आफ मिलेगा मैं प् होना एक पॉर्टफोलियो बनाएं जैसा राम का पॉर्टफोलियो है वैसे हम श्याम का भी पॉर्टफोलियो बनाएं रैप्लिकेट एक जैसा पॉर्टफोलियो इट मिस स्याम को भी वैसे ही हो जैसे राम को हो रहा था मतलब सर मतलब सर स्याम को भी अगर शेयर का प्राइ ड़े गा शयां ये किसकी वात थी राम की। अब बात किसकी कर रहा हूं है शयां की। अब श्याम देखो क्या दिमाग चला था, राम ने क्या सोचा था, राम ने सोचा था कि शेर का प्राइज बढ़ेगा, तो चलो, मैं भी सोचता हूं शेर का प्राइज बढ़ेगा, तभी तो मज़ा है, जो राम सोच रहा है, वो मैं सोचू, राम ने क्या किया, बोले उसने क और अगर प्राइज बढ़ेगा तो नो डाउट की कॉल ओप्शन राम को फाइदा होगा पर मुझे भी तो फाइदा होगा और रेट गिरा सर गिरा तो 385 से नीचे थोड़िन जाएगा तो प्राइज तो कुछ भी हो सकता कुछ भी नहीं हो सकता कश्म कालो शेयर का 385 हुआ तो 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 बहले राम को 0 तो मैरा भी 0 आएगा itो में भी एक काम करता हो में भी शेयर खरी लेता हूं चलो मतलब जितना profit call option एक call option में होगा उतना ही profit 0.5 shares में होगा इक बर करके देख लेते क्या खरे इसने क्या खरी 0.5 share खरी लिए ठीक है ठीक है सरफ पर एक समस्या थी राम बहुत खुश क्यों खुश पता है राम बोलता भाई call option के लिए मालूम मुझको क्या देना पड़ा सिर्फ premium और श्याम आपने क्या किया मैंने तो आदा share खरीदा पैसा तो बहुत सारा गया ना आप बहुत बोल रहा है श्याम बड़ी सारी बाते कर रहा कि देखो आपका जितना आपको 100 रुपय का फाइदा तो मेरा भी 100 रुपय का पे आपका जीरो का तो मेरा भी जीरो का आपने call option खरीदा तो मैंने share खरीदा तो राम बोलता है सुनो सुनो श्याम सुनो आपकी सारी बाते सही मैं मानगे कि चलो ऐसा हो जाएगा लेकिन मैंने तो call option खरीदा मुझे तो छोटा सा थोड़ा सा पैसा देना पड़ता प्रीमियम का और आपने तो आदा शियर खरीदा ना खरीदा ना आदा शियर आपको तो बहुत सारा पैसा देना पड़ेगा अपकी जेब से तो बहुत सारा पैसा जाएगा तुछ आम बोलता है सुनो, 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 राम, चिंता मत करौ, मैं पैसा बौरू कर लोगा, मुझे जितना लगेगा, मैं पैसा बौरू कर लोगा, ये एक चीज और पिक्चर में आई, और क्यों आई, ये मालुम है, जीरो पीरेड में जो पैसा जाने वाला है, उसको भी हम चाहते हैं कि या जाद इसका भी जादा पैसा ना जाए अगर मैं बॉरो नहीं करता हूं ये बॉरो क्यों कर रहा हूं ये बाद में अगर मैं बॉरो नहीं करता हूं तो इन दोनों का आपके साथ की जरूरत है यह समय लिख्वा हो जीर सारी चीज़ लिख्वा आपना मत करो अब आपके साथ की जरूरत मुझे बस इतना बता हूं अब श्याम सुचरा इकृतना प्रेशा वौर्ण करना अब पहले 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 श्याम यह सोच रहा है कि मान लो जब शेयर का प्राइस हो जाएगा 585 ध्यान से सोना, यहां मुझे आपकी हिम्मत चाहिए आपकी बस शेयर का प्राइस हो जाएगा 585, तो श्याम इसको तो भाई राम को तो 100 रुपय का पेउप दिख रहा है पर स्याम यह सोच रहा है कि जब शेयर का प्राइस जाएगा 585 तो मेरे पास जो आधा शेयर है मैं इसको बेज दूँगा ठीक है बेचने पर कितना आएगा तो 585 का आधा 585 का बद तो 585 तो आएगा 292.50 ठीक है और बोले जो मैं पैसा उधार लूँगा अब सुना उसको चुकाना भी तो पड़ेगा विद इंट्रेस्ट तो बोले जो बॉरो था उसको मैं चुकाना तो पड़ेगा बोले मैं रिपे कर दूँगा रिपैमेंट क्या जो पैसा बॉरो कर रहा उसको रिपैमेंट कर बड़ी important बाद वो ला है share बेचने पे 292.5 आएगा पर जो मैं borrow करने वाला हूँ मैंने तो पहली बताए मैं borrow करने वाला हूँ share करने के लिए कितना borrow करने वाला हूँ यह मैंने नहीं बता रहा हूँ पर borrow करन लिया है तो उसको with 10% interest देने के बाद मेरे पास 100 रुपए बचना चाहिए तब ही ठीक तब मैं मानूगा कि ठीक उतना ही पैसा मैं borrow कर सकता हूँ कितना उतना मतलब x से ले सकते हैं तो sir हम क्या करेंगे हम minus कर देते है x into 1.1 तो borrowing amount निकल के जाएगा कितना पैस बौरो करना करके देखे कि कितना आएगा किसी का मैस अच्छा है क्या तू कहां है मेरे पास जगा दो नहीं है इधर जगा है 292.50 minus x into 1.10 is equal to 100 तो यह जाके minus हो जाएगा minus minus cut हो जाएगा x is equal to 192.5 divided by 1.10 तो मैं 175 रुपए बौरो कर लूगा उधार ले लूँगा 175 रुपए मैं क्या कहना चाहता हूँ मैं फिर से मैं replicating portfolio बनाना चाहता हूँ मैं कितना रुपए 175 रुपए बौरो कर लूगा यहां तक ठीक है क्या हाँ सर ठीक है बास समझ में हैं 175 रुपए बौरो कर लूगा कब बौरो करोगे आज शेयर खरीदना है कितना आधा शेयर तो आज शेयर की प्राइस कितनी है 450 450 का आधा शेयर 450 का आधा शेयर तो सहाब मुझे लगने वाले है 225 रुपए आज मैं श्याम की सारी पिक्चर बता रहा हूँ वो सोच रहा है मुझे 225 लगने वाले है उसमें से मैं 175 अगर मैं बौरो कर लेता हूँ तो 225 माइनस 175 तो 50 रुपए जो है वो मुझे अपने जेप से देना पड़ेगा सुना सुनो अगर प्राइस 325 योगे तो वो भी बात करूँगा ना चिंता मत करूँ वो भी बात सारी कहानी में फिर से सुनाओं की बात समझ में आगई सर बात समझ में आगई सवाल ये है कि अगर मैं आदा शेयर खरीदता हूँ आज 450 का तो 225 रुपए लगेंगे 175 रुपए मैं बैंक से ले लूँगा और बैंक वाले को बोल भी दूँगा कि मैं अपने जिप से नहीं देने वाला हूँ मैं जानता हूँ वो पैसा मिल जाएगा मैं आपको वापस कर दूँगा चाहे प्रैस ये हो चाहे ये हो इस पर मैं अभी आया नहीं आ जाता हूँ मैं बैंक वाले से बोल रहा हूँ कि मैं आपको वापस कर दूँगा बैंक मैं का बाटिक शेयर का प्रैस होगा 525 रुपए न укlas 885 का मेरे आदा 싶 कर यह वाजी मैं भी बेज दूँगा बोले ठीक है और बेचने के बाद आपका पैसा वापस कर दूँगा उसके बाद भी मेरे पास 100 रुपे बचेंगा तिकत क्या आपको बैंक वाला कहता है 175 ठीक है मैं उधार दे देता हूं अगर सेयर का प्राइस 325 हो गया तो क्या करोगे मैं अगा सुनो 325 तो है ना मेरे पास आधा शेयर तो बेचूंगा बोले हां बेचो 385 इंटू आधा सेयर तो बोले मुझे मिलेगा 192.5 ठीक है मुझे नहीं रखना अपने लिए जब उसका जीरो है ना तो मेरा भी जीरो मुझे नहीं रखना हो गया 192.5 आएगा आपका पैसा कितना उधार दे रहें 175 175 प्लस 10% कर लो 175 इंटू 1.10 लोग 192.5 हो गया ना हालत में आपका पैसा मिल रहा है आप क्यों चिंता कर रहा है ठीक यहां तक ठीक है ठीक है सर कहना क्या चाते हो खतम करो इस्टोरी को इस्टोरी यह है कि आज शाम के जेप से अपनी जेप सी कितना जाएगा जब वो यह पोर्टफोलियो बना रहा है यह पोर्टफोलियो ब आज पचास रुपए जा रहा अब राम से बोलता राम बताओ आप कॉल उप्शन में प्रीमियम कितना दे रहा तो बोलता फोर्टी टू मालू मन से बोलों फोर्टी टू तो श्याम कहें रहा है छोड़ो भाईया से अरवेर में भी तो कॉल उप्शन नहीं खरीदेंगा मेरी फोर्टी टू जा रहा है तो मैं भी ये काम करूंगा राम भी ये काम करेगा मोहन भी ये काम करेगा हर कोई ये काम करेगा उससे मालू मैं दिक्कत क्या है डिमान बढ़ जाएगा किसका पॉल उप्शन का और कॉल उप्शन का डिमान बढ़के यह फोर्टी टू नहों के प इसका मतलब call option का value कितना रहेगा अगर इस portfolio में 50 रुपए लग रहा है तो यहां call option के लिए premium भी 50 रुपए ही रहेगा यह कहना है रैप्लिकेटिंग portfolio approach का रैप्लिकेटिंग portfolio approach यह कहना चाहता है अगर हम ऐसा ही portfolio बनाएं साहब तो उसमें जितना पैसा अलग रहा है हमारे call option का भी value उतना ही हो ठीक है सर एक्जाम में आता है कि नहीं आता है पर आ भी सकता है तो सर लिखे कैसे हमको तो कुछ समझ में लिखे कैसे खाहनी सुन लिया सकते लिखवाना जिम्मेदारी मेरी है अब जो discussion किया है एक बार हम बोलते हुए लिखेंगे तो मज़ा आएगा ठीक है वापस वही सा अगरने कि आपको बात ही नहीं है तो जब भी replicating portfolio का question आता है वैसे तो आया नहीं अगर आता है तो पहला काम क्या होगा पहला काम होगा कि आप delta ने यह delta के meaning लिखने की जिर्वत नहीं है आपको delta निकालना पड़ेगा point five ठीक है और इसका मतलब point five का मतलब point five share तो यहां लेखते हूं आप काम करें step number one step में काम करना पड़ेगा step number one तो कर चुपी हो step number one क्या था यह था step number one calculation of delta ठीक है कितना निकला point five point five अब जाएगे step number two connect, create, replicating portfolio. delta of call 0.5 means we buy 0.5 share and 0.5 share creating and borrow some amount और कुछ amount borrow करेंगे कितना amount borrow करेंगे यह step number 3 में निकलेंगा हमान। step number 3 borrowing amount किसी भी तरीके से निकल सकते हैं या तो 555 से निकल सकते हैं 355 से किसी से भी निकल सकते हैं अगर price 855 हो जाता है तो हम आधा share बेज़ देंगे 0.5 share बेचेंगे ठीक है यहां तक ठीक है से minus और हम interest जो borrowing amount है यहां borrowing amount एक्स ले रहा हूं लिख देना let assume borrowing amount भी एक्स एक्स यह amount minus करेंगे तो हमें 100 रुपे चाहिए ठीक है ठीक है सर 192.50 divided by 1.50 दूसर रुपीज 175 बॉरिंग अमांट अल्टरनेटिव भी है बॉरिंग अमांट निकालने का अल्टरनेटिव भी है आप ऐसे भी कर सकते थे तो कैसे अगर शियर का प्राइस कितना हो जाता 385 तो 385 इंटो पॉंट फाइफ माइनस एक्स इंटो 1.10 इस इक्वल टू जीरो तो 385 इंटो पॉंट फाइफ उसर यह जाता है 192.50 माइनस एक्स इंटो 1.10 इस इक्वल टू जीरो तो दर हो जाता तो एक्स का वैल्यू कितना था उतनी आता 175 175 हम क्या करेंगे बॉरो कब करेंगे आच अब लास्ट इस टीप नमबर फॉर वैल्यू आफ कॉल निकालना है और हम कहते कि सीजीरो क्या होगा सीजीरो क्या होगा सर सीजीरो वह होगा जितना हमारा जा रहा है सीजीरो इंस कॉश्ट अप्लीकितिंग पॉट्पॉलिव जगीटिंग पॉट्फोलिय क्रीजीरो काईट इंस कश्टीटियो पीटिंग पॉट्पॉलियू क्या मेरा जो समझ में है कॉश्ट और लिख दोना सर लिख दोना प्लीज सर एक्चुल में एक्वेशन क्या कहना चाहता है यह एक्वेशन यह कहना चाहता है दूसरा पेंच लाई है यह वाला था कोस्ट और प्लीकेटिंग पॉर्ट फोल्यो इस इक्वेशन टो कोश्ट ओफ ऑफ ऑप्शन है कि कर जी बात करता है ठीक है आता तो नहीं है पर आगे एक काम करना जो वो करवाए हूं ना मैंने एक्जांपल किसका एक्जांपल कर वाए था मैंने आपको बाइनो में रिस्क निट्रल वाए हूस रिस्क निट्रल का एकात कोशन लेना और उसको इससे सॉल करना किससे रैपलिकेटिंग पोर्टफोलियो से और आंसर वही आना चाहिए जो रिस्क निट्रल में आया है बस ठीक है ठीक है सर तो आ नहीं था भाई चलो भाई तो हमारा क्या हो गया रैप्लिकेटिंग पॉर्टफोलियो कभी काम हो गया अब एक बच्छा हुआ है कौन सा डेल्टा है जिंग यह इसका नाम है रिस्क फ्री पॉर्टफोलियो चलो वह ही करने वाले झाले पानी पीलों चलो इसमें क्या है इसमें भी सबसे पहले में वही काम करने वाले मतलब बाई-दो मेल्ट बंद दो चुका है बेटे यहां और बना लो क्या फर्क पड़ा उसी से मैं समझाने की कोशिश करूँगा अची पाई साइज कितना है चार सो पचास तू पॉसिबल प्राइस क्या क्या हो सकता सर फाइवटी फाइव और कितना 85 85 ठीक है ठीक है और इधा निकालाद हमने CU 100 और CD ठीक है यहां तो ठीक है अब मैं कुछ बात ही पूछ रहा हूँ आचा डेल्टा तो हमको निकालना इसमें भी डेल्टा निकालना है इसको रिस्क प्री पोट्फोलियो बोलते क्यों बोलते मैं आपको समझा यह फोर्मुला लिखनों क्या, C U minus C T, U S minus S, 100 minus 0, 585 minus 385 is equal to 0.5 अब मैं कुछ आप से पूछने जा रहा हूँ, hedge का मतलब क्या होता है, hedge का मतलब होता है, risk से बचने के लिए काम करना है, अब एक question है मेरे पास और जवाब आपको देना पड़ेगा, मैंने एक call option राइट किया है, सर यह कहां से आगया है, राइट किया है, पिटे मैं ऐसी बोल रहा हूँ, मैंने call option राइट किया है, मैं option राइटर हूँ इस बार, option राइटर है, call option, अच्छा जो call option holder क्या है, वो price बढ़ता तो exercise करता, तो सर इस बार आप call option holder है, नहीं call option राइटर है, मतलब सर सामने वाला exercise करेगा, तो आपको देना पड़ेगा, हाँ, देना पड़ेगा, सामने वाला call option exercise करेगा, तो आपको देना पड़ेगा, यास तो आपको tension किस बात किए बिट्टे अगर price काम होता तो कोई दिक्कत की बात नहीं साबने वाला lapse कर देगा मेरे जब से कुछ नहीं जाएगा लेकिन अगर price बढ़ा तो मुझे देना पड़ेगा तो मुझे डर है भाई, हैज का मतलब होता है risk से बचना, डर से बचना, तो उस डर से बचने के लिए क्या किया जाए, क्योंकि मैंने right करके बैठ गया, अगर मैं call option खरीता तो मेरा tension नहीं था, पर मैंने call option right किया है, तो मेरा tension है, और मैं सोच रहा हूँ, भगवान price मत बढ़ गया है तो दिक्कत है, तो उस डर से बचने के लिए कुछ कर सकते हैं, सर क्या करेंगे, सोचो ना भई, सोचो, हमने call option right किया है, तो हमें डर, जिस बात का डर है, वही काम कर लो ना है, attention का तो, किस बात का डर है, सर कहीं share का price बढ़ना जाए, तो share भी खरीद लो ना, क्या प्लस, share क्यों खरीद रहा है, मैंने आप भी बताया है, किस बात का डर है, share का price के बढ़ना जाए, आपने write किया ना, तो उसी बात कर डर है, तो चलो उसको hedge कर लेते हैं, और पूरा share नहीं खरीद लेगा, आपको भी मालूम है, एक call option is equal to other share, तो हम other share खरीद लेते है, यह हमारा tension ही करता, call option बढ़ेगा, हमने hedge कर ली, hedge, call option, call option सुनना, call option अगर, अगर price बढ़ता है, तो हम मुझको देना पड़ेगा, दुख, दुख अगर सोचते, सर अगर price बढ़ा तो, मैं भायानक दुखी, क्यों, मुझे call option में देना पड़ेगा, फिर खुज भी तो हो अगर, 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 प्राइस गिरा तो, गिरा तो क्या होगा, तो option तो लैप्स हो जाएगा, मैं खुश, लेकिन थोड़ा दुखी भी होना पड़ेगा, मैंने जो share खरीदाना, उसको मैं जे कम दामों में वेचना पड़ेगा, ठीके सर, बात समझ बहांती, एक बार फिर से कोशिश करेंगे, फिर से बताना हमको, मैं फिर से बताँगा, वाई साब मैंने क्या किया, मैंने call option right किया है, और आदा share खरीदा है, अब देखते क्या होगा, मैंने एक portfolio बनाया, और उस portfolio को मैं risk free portfolio बोल रहा हूँ, ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, risk free, delta housing, delta housing का मतलब, ये delta न ठीक है, यहां तक ठीक है, अब सोचते हैं कि अगर share का price 585 होता है, तो क्या होगा, ये जो portfolio है, उससे क्या होने वाल, अगर share का price 585 होता है, तो जो आदा share खरीदा है सर वो आप बेच ओगे, तो पैसा आएगा, सर 585 का आप बीज़ दोगे आता शेर तो पैसा आएगा ठीक है सर यह आएगा 292.50 पर सर आपने call option right किया है हाँ तो सामने वाला access कर देगा तो आपको 100 रुपे देना पड़ेगा call option पर येस तो सर आपका आएगा 192.50 आपके पास पैसा बचेगा कितना बचेगा 192.50 कब बचेगा यह एक सलबात ठीक है सर अगर शेर पाइस 385 होके है तो तो आधा शेर मुझे बेचना पड़ेगा 385 इंटू आधा शेर तो मेरे जेब में आएगा 192.50 और call option क्या सामने वाला exercise करेगा नहीं lapse तो सर उधर तो कुछ नहीं देना पड़ेगा तो में जे 192.50 तो सोच के बताओ क्या किसी भी हालत में मुझे 192.50 मिलेगा कि नहीं मिलेगा किसी भी हालत में चाहें दुनिया इधर से इधर हो जाए शेयर का प्राइज अगर 600 हुआ तो होगा ही नहीं बाइनोवियल में यह तो यह होगा यह तो यह होगे तो आप तो में बढ़ता है ना मैं हें मजह तो फॉर्ट फोली यह ऑजआ रहेगा तो मैं सोच रहाओ अब यहां मैं सोच रहाओ सर आपको तो आधा शेयर खरीदना भी तो पड़ेगा आच मैं सोच रहा हूं हूं भई सर मैं आधा शेयर खरीदूंगा 450 का आधा शेयर तो सर 225 रुपए तो आज लग जाएगा पर आपको प्रीमियम भी तो मिलेगा आप भूल गया आपने कॉल ओप्सन राइट किया है ना 225 रुपए आज लगेगा आधा शेयर खडीदे में प्रीमियम भी तो मिलेगा कितना मिलेगा वही तो निकालना है चलो सर एक्स मैं दो पच्षी स रुपए लगेगा माइनस क्या कर डिएंगे प्रीमियम और यह कपैसां कम मिलेगा एक साल बात इसका comparison नहीं हो सक्ता ना इसक cash in flow यह cash outlaw कब का है और यह cash outlaw कब का है एक साल बात का इन दोनों की बीच में नहीं हो सकता इसका present value निकालो या तो फ्यूचर वैल्यू निकल लो इट मिम्स divided by 1.10 करदो present value है जाएगा तो 192.50 divided by 1.10, तो बोलो कितना, यह आ गया, 175, तो इसका present value निकाला, 175, अब मैंने का, 225, माइनस कर दो 175, तो क्या X का value निकल जाएगा, यास, क्या, 50 रुपए, this is risk free, risk free क्यों, क्योंकि जो मैं portfolio बना रहा हूँ ना, इसमें कोई risk नहीं है, चाहिए share का price कुछ भी क्यों ना हो जाए, मुझे मालूम है, यह risk free है, मुझे 192.50 मिलेगा ही मिलेगा, तो मैं जो पैसा उठाऊंगा, बैंक से या जो discounting करूँगा, वो risk free rate से करूँगा, यहां risk neutrally तो आती नहीं है, risk free है, यह तो portfolio जो मैं बना रहा हूँ, तो discounting मैं risk free से कर लूँगा, ठीक है सर, देखे कि एक बार, एक बार करते हुए, बनाते हुए, बोलो कि आप तो ज़् समझ में भी आए, ठीक है, ठीक है, तो इस में भी, delta housing में भी सबसे पहले आपको, या risk free portfolio में सबसे पहले delta निकालना पड़ेगा, कितना निकालना, 0.5, अब हमें portfolio बनाना पड़ेगा, सर, call right ही क्यों किया आपने, call buy क्यों ने किया, call buy भी कर लेता, और उसके लिए फिर मैं share buy नहीं करता, मैं short sell करता, देखो भाई, exam oriented है, exam oriented ही रहने तो, मैं बहुत कुछ करवा सकता हूँ, मैं 200-300 गंटे SFM पढ़ा सकता question आएगा, आपको, अगर इसका, delta housing का, तो आपको सबसे पहले call option का value बूलेगा, call right करना है, और call right का opposite क्या होगा, share buy करना, that's it, ऐसे ही करना है, सर, रटवा रहे हो, कास्ट मैं आपको बहुत कुछ बता दूँ, पर बहुत कुछ बताने का time नहीं, ठीक है, बाकी YouTube में है, मे instant, एक ही question है, एक question प्रैक्टिस में आलना है, और एक question exam में आया, और दोनों में call option right है, और share by है, alternative में करवा सकता हूँ, पर अभी में नहीं करवाना चाहता है, ठीक है, हाँ, मैं चाहो तो वो कुछ, जिसका मन करता है, नहीं नहीं, सर, हमको और सीखना है, तो मैं alternative, वो वी जो मुझे ऐसा लग रहा कि, यहां नहीं बताना चाहिए, जरूरत ही नहीं आपको, उसको मैं अलग से separate video बना दिया हूँ, जिसका दिल करें वो देखो, यहां तक हो गया, हाँ सरी, यहां तक हो गया, step number one हो गया, अब step number two, हमने एक portfolio बनाने की कोशिश करेंगे, risk free portfolio, जिसम rate, risk free portfolio, write one call option and by 0.5 share कभी कभी ना जो question आता है न उसमें बोलता है कि आप combination बताईए किस-किस के बीच में share और option के बीच में combination यह है combination अब तीसरा काम और करना पड़े है step number 3 pay off बताना पड़ेगा मांगता है portion में लिखा रहता है pay off on match your अगर price 585 हो जाए तो दोनों price में आपको pay off बताना पड़ेगा 585 हो जाए तो और 385 हो जाए तो अगर price 585 हो जाए तो चलो देखती क्या होगा sell कर देंगे share 585 इन्टू पॉइंट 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 पाइफ तो सर यह आ गया है 292.5 शरी पैसा आये खा और call option में जाएगा cash out call option exercise हो जाएगा तो सर यहाँ जाएगा मेरा 100 रुपर तो बोलो भाई कितना बचेगा सर रुपीज 192.50 यह क्या गया है यह सर पे आफ आ गया है यह इसको क्या बोसक्त क्या है cash influence अगर प्राइस 385 हो जाएगा CAPE 212.50 तो सर रुपीज 172.50 रुपीज 172.50 शरन फे डिब्स्टाइस call option lapsed हो जाएगा जीरो इसमों भी कितना जाएगा 192.5 क्या किसी भी हालत में हमें 192.5 मिलेगा सर इस्टिप नूमबर 4 क्या है इस्टिप नूमबर 4 वैल्यो फॉल आज पैसा लगीगा आज शेर का प्राइस कितना चार सब पचास आदा शेर चार सब पचास इन टू.5 ठीक है और हमें प्रीमियम मिलेगा call option का c0 इतना पैसा लगीगा आज और इसका क्या कर देते future value निकाल देते वो भी चलेगा 1.10 is equal to 192.50 इसका में future value निकाल लगा चाहो तो आपका present वो लिए मैं फिर ज़रू इतना पैसा लगीगा मुझे cash outflow is equal to cash inflow कर रहा हूं मैं और कुछ नहीं कर रहा हूं cash outflow पैसा आज जाएगा cash inflow पैसा future में आएगा तो मैं कहता हूं इतना पैसा आज मुझे लगेगा उसमें से कुछ तो मिल जाएगा call option का premium मिलेगा मैंने option right किया है और उसका मैं future value निकाल रहा हूं ठीक है तो 225 माइनस c0 1.10 is equal to 192.50 तो c0 is equal to divided हो जाएगा इधर मैनस मैनस कर जाएगा इतना मैंस तो आता होगा आपको 192.50 divided by 1.10 minus 225 answer कितना जाएगा मैनस मैनस कर जाएगा वाई है ना ठीक है कटब यह तो बहुत जादा मुस्किल है इसलिए तो बोल रहा हूं रिस्क न्यूट्रल अगर question में कुछ नहीं ही लिखा है कि कौन सी मैथट से करना तो रिस्क न्यूट्रल से करना और आप नहीं करोगे सारी दुनिया करती आप एक आई सी एई खुद करता है तो फिर तो हमको करना है पर question में लिखा रहेगा कि delta हैजिंग से करना तो कुछ कर दी नहीं सकते question में लिखा रहेगा replicating portfolio से करना है कुछ नहीं कर सकते उससे करना पड़ेगा और अगर question में कुछ कुछ ऐसा हिंट मिल जाए कि यार हमें delta हैजिंग ही करना है तो फिर तो कुछ कर दी नहीं सकते है हिंट देखना पड़ेगा ठीक है फिर से बोल रहा हूं practice लगेगी ऐसा नहीं है कि आराम से समझ में जाएगा मैं बहुत ज़्यदा practice करवा नहीं सकता कोई भी एक question उठाना मैं question number भी बता देता हूं ज़्यादा अच्छा practice हो जाए तो ज़्यादा अच्छा question number 10 question number 10 already मैंने homework दिया है आपको तो सहाब भाई साब ऐसा करो सर जी इसको तीनों से कर लो binomial से भी कर लो बाइनोमियल में रिस्क न्यूटल से भी कर लीजिए इसके लावा डेल्टा हैजिंग से भी कर लीजिए रिस्क replicating portfolio से भी कर लीजिए practice भी हो जाए ओके चले आगे question बनाने हम लोगों को ठक गया है नहीं भी नहीं चलेगा अकना अकना नहीं चलेगा एक question है question number 14 और 14 हम बनाने जा रहा है आप खुछ सूच के बताना कौन सा है पानी पीलू जब तक आप पड़ो question पढ़े question को तर पढ़ते हैं चलो ठीक है साथ में पढ़ेंगे लिखा A B limited equity shares are presently selling at to piece 500 तर तो यह S हो गया है 500 और इनवेस्टर इस इंट्रेस्टेर इन पर्चेसिंग A B limited share the investor expect that price is 70% chance that the price will go up to 650 650 क्या है US? 650 price हो सकता है और probability कौन सा कितना दी है 70% कुछ बच्चे इसको risk neutral probability सोच लेते हैं सवाल ही पैदा नहीं होता कभी भी risk neutral probability आपको निकालना पड़ेगा सार यह वाली probability risk neutral नहीं है यह तो वो है जो हम सोच रहे हैं कि यार यह हो सकता है करके investor जो है investor जो पैसा लगा रहा है फिक है investor उसको ऐसा लगता कि 70% chance है कि share का price 650 हो सकता है और उसे यह भी लग रहा है कि share का price 450 भी हो सकता मतलब DSD है 450 ठीक है three month from now period कितना है three month there is a call option on the share of firm और option कौन सा है call call option on the share of the firm that can be exercised only at the end of three month और exercise price कितना दिया है 500 बच्चास उपर जाएगा तो exercise अगर यहां तक देखूं तो sir जी अगर यह probability क्यों दिया मुझको नहीं मालूं 70% 30% मैं सीधा बाइनो में risk neutral probability लगाता answer निकालता खतम करता अगर पूछता कि value of call निकालो पर पूछा क्या यह भी तो देखना पड़ेगा calculate if the, calculate the following, if the investor wants a perfect hedge, perfect hedge इस सब्दे से क्या दिख रहा, sir hedge किसे में करते थे, एक method हो, replicating portfolio नहीं delta hedging, delta hedging में hedge होता था what combination of the share and options should be selected, याद आया, बोलो कौन सा लगेगा delta hedging और delta hedging का यह ही एक मात्र question है, यह ही एक मात्र question है explain how the investor will be able to maintain identical position, identical regardless of the share price याद है, मैंने कहा price बढ़ेगा, तो भी 192.5 price कम होगा, तो भी 192.5 याद है identical आया था दोनों में, तो वो बोल रहा कि, बताए किस तरह से यह position maintain होगा, मतलब मुझे pay off निकालना पड़ेगा, थर्ड, अगर risk free interest five percent for three month है, what is the value of option, value of option मतलब C0 निकालना पड़ेगा, वो भी निकालेगे, चोहता वाला point में discuss कर रहा हूं, तो सबसे पहले क्या करें, सबसे पहले binomial tree बनाना जरूरी है क्या, बनाना जरूरी नहीं है, तो सबसे के सर के हम छोड़ भी सकते हैं, छोड़ सकते हैं, पर बना लिया करो, जुनकि मुझे आसानी होती है जरूरी नहीं है आज शीर माई प्राइस के सब्सक्राइब हो चुर्ण है और यह हमेरी स्टेप्स का हिस्सा भी नहीं है ठीक तो बढ़ भी सकता है कम भी हो सकता है कितना कितना हो सकता कि 150 और 450 कि इसका नाम क्या है सर यूएस इसका नाम क्या है यहां के लिख लिख लिए सी यू और यहां एटी यू एक्सराइस प्रैस कितना चेक करो दिया है क्या पास्व पचास छी सो पचास अंडरेट जीरो कहां तक ठीक है इस्टेप नंबर वान इस्टेप नंबर वान क्यों करो जो बोला है वह पॉइंट नंबर वान सबसे पहले डेल्टा निकलना प्रेगा प्रोपर फॉर्मुल निक्कर एउ माननस एटी और उस माननस दूसरा अंडरेट माननस जीरो दूसरा दूसरा निक्या बोला था पॉइंट नम्र में इस्टेप निक्या बोला था पॉइंट नम्र में करक्कर्व कम तूसरा प्राफ्टों स्विवंट है इन्वेस्टर शुट राइट वन कॉल अप्शन डाउट्स आएंगे राइट ही क्यों बाई क्यों नहीं तो आप चाहो तो मैंने कहा न एडिशनल विडियो डालूंगा राइट वन कॉल अप्शन and by 0.5 शियर चुटे क्यला काम हो गए ठीक है सर पॉइंट नमबर 2 क्या वह रहा इडिन्टिकल पोजिशन मतलब पी आउफ अगर प्राइस हो चाहे है अगर प्राइस हो चाहे है हो गया है तो हम क्या करेंगे सेल्से है 350 इंटो पॉइंट फाइफ 325 रुपए और कॉल क्या हो जाएगा एक्सरसाइस और कॉल एक्सरसाइस होगा तो हमें देना पड़ेगा कितना 100 जाएगा तो 220 यह क्या गया है प्राइस कितना हो जाएगा अगर प्राइस चारसो पचास हो गया तो प्राइस चारसो पचास हो गया तो 225 और कॉल क्या हो जाएगा लेप्स्ट जीरो यहां भी कितना जाएगा प्राइस कैश इंफ्लोस पॉइंट नमबर थ्री इफ दर रिस्क फ्री रेट ऑप रिटन इस फाइप पर्शन फर्द थ्री मंथ पिरियट यही तो दिक्कत है मझे पाइप पर रहन पाइप को पॉछ रहा है ब सुप पर है बाढ़ नियसे नहीं किया और आपको भी लगता होगा अश्यी कर ले तो बात में डिस्कस करूँग इस पोइंट पर बात करूँग कोई नमबर थ्री वैल्य अप्वाल और वो कैसे निकालते हैं सर यह लिखना नहीं है पर में लिख देता हूँ कैस आउटलो इस एकल टू कैसे इंप्लोस कैस आउटलो आज कितना जाएगा आज शियर खड़ी देंगे तो आज कितना जाएगा आज शियर कितने का पर आज शियर है पास सब्सक्राइग इन्टू आधा शियर माइनस कुछ प्रीमियम का मिलेगा और 1.05 मेरा दिल नहीं बोलता 1.05 का पर मैं मजबूर हूँ इस इक्वल तो इस इक्वल तो कितना क्या सिंप्लो कितना 225 तो 250 माइनस C0 1.05 205 तो सबचेस डिवैद वाइन पोई पॉन पोई जीरो फाइब मैं दो सब पचास मैंनस मैंनस कर T какие-5.71 आज की ग्लास आप फोड़ी ज्यादा चली गई है ना मिन नहीं था कितनी चाहिए पर क्या कर सकते 35.71 35.71 ठीक है ठीक है सरा बात समझ में आ की है अब एक पॉइंट जो पूछ है न वो खेल है एक्चुल में वो पॉइंट है यह वाट इस दी एक्सपेक्टर रिटन आप दा आप्शन आप्शन का वैल्यू 35.71 आया मतलब जो भी आप्शन खरीदेगा सर यहाँ आप अभी तक आप्शन राइटर की बात कर रहे थे अब यहाँ आप्शन बायर की बात क्यों कर रहे है क्योंकि बिट्टे उसने सिर्फ पूला एक्सपेक्टर रिटन आप अप्शन यह समझाने के कोशिश कर रहा हूँ फिर मैं बात करूँगा कि आप आप्शन आज खरीदते हो तो आपको प्रीमियम देना पड़ेगा 35.71 कोई दिक्कत है क्या कोई दिक्कत ने सर यह कहां से निकला यह हमने निकाल लिया ठीक है अब इन्वेश्टर जो है उसको क्या लग रहा है सर उसको लग रहा है कि 70% चांस है कि प्राइट 650 भी हो सकता है और 30% चांस है कि प्राइट 450 भी हो सकता है मतलब मतलब यह जो बाइनोमियल ट्री बनाए है इसमें हमें ऐसा लगता है कि 0.7 और 0.3 यह किसको लग रहा है इन्वेश्टर को लग रहा 0.7, 0.3 मतलब 100 रुपए का प्रॉपिट हो सकता है इन्टू 0.7 प्रॉबएबिटी रिसक निरीट्र नहीं है यह नॉर्मल प्रॉबएबिटी जीरो का प्रॉपिट 0.3 और इसका इसका एकस्पेक्टेड प्रॉफिट कितना हो सकता जरा बताओ 100 इन्टू 0.7 तो सरीया कैं 70 रुपए सब्सक्राइब तो एक साल बाद आएगा 70 रुपई तो क्या एक्सपेक्टर रिटन निकाल सकते हैं हाँ, expected return निकाल रहा हूँ, सर ये तो है, ये है आज, और वो है एक साल बात, इसलिए तो मैं उसको expected बोल रहा हूँ, मैं present value को थोड़ी, मैं तो expected return निकाल रहा हूँ, सर ठीक है, बस एक बास समझ में नहीं आ रही, अभी तक आप option writer हो रहे थे, और अभी आप option buyer बन के सोच र राइटर है, मेरी बास समझा, मैं option writer ये option buyer नहीं बन रहा हूँ, मैं ये value निकालने के लिए option right किया, और मैं बता रहा हूँ कि देखो value ये है, बस, अभी वोले एक स्पेक्टर रिटर्न, तो expect return के लिए मैं कोई option buyer नहीं बन गया, मैं ये समझा रहा हूँ कि अगर कोई option खर दी देता है, और ऐसा होता है, तो देखो इसको return कितना मिलेगा, मैं कहीं भी option writer ये option buyer नहीं बना, मैं value निकाल रहा हूँ और expect return निकाल, ठीक है, सर ठीक है, इसको कैसे दिखाएंगे कैसे, बस इतना बता, दिखाते हैं ना भई, point number 4 पे पूछा expect, अगले page में चले हैं, yes, expected return, और option, पहले expected value of option निकालते हैं, फिर binomial tree बनाएंगे नहीं बनाएंगे, आपको तो समझाने, के लिए था, expected value of option, stock का pay off हो सकता, इसकी probability है, point 7, plus 0 into 0.3 is equal to rupees 70, expected value, और value of option मतलब आज की value, 35.71, expected return, और आज के यह 35.71, divided by हो जाएगा, 35.71 into 100, percentage जाएगा, 70 minus 35.71, divided by 35.71 into 100, तो 96.02 percent भाई, तो यह खेल था, actual में, ऐसे वाला एक question और है, और वो मैं आपको homework दे रहा हूं, question number 15, question number 15, आपके लिए रहा homework, करना है भाई, करना है, क्योंकि यह practice manual में आया हुआ, यह new slivers की study material में भी ड़ला हुआ हुआ, Mr. Dayal वाला question, बहुत famous question है, Mr. Dayal वाला, इसको करना है, ठीक है, ठीक है sir, तो sir, और कुछ करवाना है, वैसे तो एक question और करवाना था, मुझको, पर अभी मैं रुक गया हूँ, इसलिए रुका हूँ, कि question number 13 था, जो मुझे अभी करवाना था, पर चलो time बहुत जादा हो गया, तो अगली class जब start करेंगे हम लोग, उससे पहले हम question number 13 करेंगे, फिर उसके बाद question, ठीक है sir, ठीक है sir, ठीक है sir, ठीक है sir, ठीक है झाले हूँ, पर घर करेंगे हैности बाद करें करते हैं, पर उसके हैं रुका है समय, झाले है